नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं अपने यूटूब चैनल टीच सुरज दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीवो वाई 17S फोन में लॉक स्क्रीन पर आटोमेटिक चेंज वाल पेपर शेटिंग कैसे आन करें जी हां दोस्तों अगर आप भ यूटूब चैनल दोस्तों में लॉक स्क्रीन पर आटोमेटिक चैनल तो चैनल पर नई हो रहा है ँसके लिए आपको करना क्या होगा आपको सबसे पहले अपने फोन posuto को आन करनाились के बाद और तोश्याग debates को करो देखर लब चारोगे आपको देखें यहाँ पर मिल जाएगा Lock Screen Wallpaper का अप्शन आप Lock Screen Wallpaper वाले आप्शन पर क्लिक कर दीजीगा उसके बाद आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपेन हो जाएगा आपको यहाँ पर देखें लीचे मिला है Lock Screen Settings का अप्शन आप Lock Screen Settings वाले आप्शन पर क्लिक करना आपको First Number पर मिल जाएगा Lock Screen Poster का अप्शन आप Lock Screen Poster वाले आप्शन पर क्लिक करना आपको यहाँ पर देखें First Number पर मिला है Lock Screen Poster Wallpaper का अप्शन जो कि यह Disable है तो आपको इसे आन कर देना है तो चलिए हम आपको डेमो कराते हैं हमारी जोह लॉक स्क्रीन पर वाल पेपर चेंज हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं उसके लिए हम अपने फोन को लॉक करेंगे गाइज आप देख सकते हो हमारा यहां पर वाल पेपर चेंज होने लगा है हम जितनी बार अपने फोन को लॉक करेंगे हमारा वाल पेपर उतनी बार यहां से देखे चेंज हो रहा है आप अपने फोन में कुछ इस प्रकार वाल पेपर चेंज कर सकते हैं अगर आप भी Vivo Y17S फोन में लॉक स्क्रीन पर आटोमेटिक चेंज वाल पेपर शेटिंग आन करना चाहते हो तो आप इस प्रकार कर सकते हो आई हो गाईज आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं फिर किसी दिन नएच टॉपिक नएच वीडियो तब तक के लिए बाई टेक हियर